पॉड करता सिखी गया ची, के विरीते करा से, तो के जितलू UDL आपेलू चे, UDL केतलू आपेलू चे, 4, केतला डिस्टेंस मा आपेलू चे, तो के 4, माटे थसे 4 इन्टू 4, एटले के 16 किलो न्यूटन, 16 किलो न्यूटन नों पॉइंट लोड थसे त्या, और एक क्या बता आपेले एक्जांपल मा, RB इन्टू 8, एंटे कलोकोस मोमेंट, इस एक्वल तू 8 इन्टू 2, प्लास 4 इन्टू 4, अवे तमने ख्याला आवियो, के 4 इन्टू 4 केम लिदू चे, 4 चे, 4 चे, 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 इसू चे, UDL आने बिजू जे 4 चे, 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 इसू चे, एन्नू दि 6, RB इन्टू 8, इस एक्वल तू 112, तो, RB इस एक्वल तू 14 किलो न्यूटन, आपडे सपोर्ट B उपनू रियक्शन फाइंट करी लिदू, RB इस एक्वल तू 14 किलो न्यूटन, हवे सपोर्ट A उपनू रियक्शन फाइंट करी, राइट साइट मा, एन्य कंदिशन चे, वी इस एक्वाल टू जीरो एनी कंडिशन थसे अपफ़ड फोर्सीज इस एक्वाल टू डाउनवर्ड फोर्सीज तो अपफ़ड फोर्सीज यहां बीम मा बे छे आर अने आर बी अने डाउनवर्ड फोर्सीज गया थसे 8 अने 16 अपने 16 ने जे पॉइंट लोड मा कंवर्ड क अपवर्ड फोर्स कई आपेला छे यहां सपोट A उपर अने सपोट B एले के R A एनो डिरेक्शन के वीचे अपवर्ड छे R B नी डिरेक्शन पन के वीचे अपवर्ड छे अने उपर 8 किलो न्यूटर्ण नो जे फोर्स आपेलो छे A पॉइंट लोड एनी डिरेक्शन के वीचे डाउनवर्ड अने आपणे जे यूडियल ने जे कनवर्ड करियो 4 इन्टू 4 करिने एले केटलो मड़े आपने 16 एनी डिरेक्शन पन थसे डाउनवर्ड एले उपर आपने बे फोर्स मर्से 8 अने 16 अने जे नीचे आपेला छे R A अने R B ए थसे अपवर्ड फोर्स इस ओके So R A प्लस R B इस इक्वल टू 8 प्लस 16 R A प्लस 14 राइट साइड मा आपड़े B नी वैल्यू फाइंट करी दीदी चे R B नी वैल्यू 14 एटले एपुट अप करी आपड़े तो R A प्लस 14 इस इक्वल टू 24 र A इस इक्वल टू 24 माइनस 14 So R A इस इक्वल टू 10 किलो न्यूटन ओके तो यह आपड़े R B नी वैल्यू अने R A नी वैल्यू बन्ने नू वैल्यू फाइंट करी एटले के यह आपने वीम पर UDL पना पेलो हतो लोड अने पॉइंट लोड पना पेलो हतो तो यह बन्ने में आपड़े रियक्शन फोर्स A अने रियक्शन फोर्स B एटले के R A अने R B के भी रिते फाइंड कराएं यह आपड़े समझ जिया चलो एवो ने एवो एक बिजो एक्जांपल जोई है A simply supported beam AB 10 meter long is loaded with UDL of 2 kN into meter for 4 meter length starting from 2 meter from left support A and a concentrated load of 4 kN at 2 meter from right support B find out reactions at support A and B यह आपने simply supported beam AB आपेलो छे एनी length है यह केटली किदी छे आपने 10 meter 10 meter length आपेली छे एमाथी UDL आपेलो छे आपने 2 kN into meter नो 2 kN into meter नो जे UDL आपेलो छे आपने किदू छे के 4 meter length एटले के 4 meter नी लंबाएमा 2 kN into meter नो UDL लागे छे पन 4 meter जे चे E क्या छे तो के starting from 2 meter from left support A एटले के डाबी बाजू नो जे A support आपेलो छे तेना थी 2 meter नो distance पती जाई पच्छी ना 4 meter ना distance माँ आपने UDL आपेलो छे एन्डा कॉंसंट्रेटेड लोड ओफ 4 kN एटले के एक विजो आपने point load आपेलो छे 4 kN नो A क्या आपेलो छे तो के A 2 meter from right support B एटले के right side नो जे support B आपेलो छे तेहां थी केटला distance है 2 meter ना distance है तो चलो नीचे figure माँ तमने देखाई छे A औने B simply supported beam draw करेलो छे support A थी 2 meter ना distance पच्छी 4 meter ना distance माँ आपने जे परमाने किदू छे एपरमाने draw करियो छे UDL केटलू UDL आपेलो छे आपने 2 kN in 2 meter आने बिजो point load आपेलो छे आपने यह 4 kN नो ए right side ना support थी 2 meter ना distance से आपेलो छे माटेने एरी ते draw करेलो छे 4 kN नो point load तो आहिए एक point load आपेलो छे आने बाकी नू UDL छे तो first आपेली सू करसू तो के UDL ने point load मा convert करसू तो UDL ने point load मा convert करिये तो किटलू थासे तो के 2 kN in 2 meter नो UDL लागे छे आने किटली length मा लागे छे 4 meter नी length मा एटले के जे UDL लागे छे UDL into any length एटले के 2 into 4 is equal to 8 kN kN रहे से किमके meter meter cancel थासे जे length नो meter चे ए अने kN to meter नो इठला ही आपने point load माड़ से 8 kN तो उपर 2 point load थासे 8 kN अने 4 kN अने नीचे बनने reaction थासे R A अने R B औके अने total beam जे चे एनो span नहीं आपनने आपने लोचे 10 meter चलो तो हवे आपने reaction force find करिये taking moment at the rate A sigma M is equal to 0 anticlockwise moment is equal to clockwise moment R B into 10 तमने ख्याल आवी कियो figure मा total span केटलो आपने लोचे 10 meter R B जे force चे चे right side नो force एनने ए a point सुधी पहुंचवा माटे total span जेतलो distance travel करू पड़े so R B into 10 अने एनो force जे चेके हो चे अपवड चे माटे ए थासे anticlockwise moment is equal to clockwise moment उप़र आपडे 2 force में तमने बाद करी कि एक 8 kN नो force चे आने एक 4 kN नो force चे 8 kN नो force चे a ने ए पॉण्ट सुधी पहुंचवा माटे 4 meter नो distance travel करू पड़े चलो ए फिगर माजो ये 8 kN नो जे force थसे एदे के 4 meter नी length मा 2 kN into meter नो जे UDL आपेलू छे UDL ने आपडे ड्रो करे तो क्या ड्रो करवानू छे UDL ने तो कि जेटली length आपेली चे ए length ना center मा तो 4 meter चे नो center क्या थसे तो कि 2 meter into 2 meter तो left side ना support थी 2 meter तो आपेलू चे अने बिजू 2 meter थसे एदले 2 plus 2 is equal to केटला थसे 4 meter थसे एदले के 80 kN ना force ने support ए सुधी पहुचवा माटे 4 meter नो distance ट्रावेल करू पड़ से अने जे बिजो point लोड आपेलो चे आपने 4 kN ए 4 kN ना force ने ए point सुधी पहुचवा तो केटलो distance ट्रावेल करू पड़ से तो के टोटल स्पान ही आपने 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 10 meter फर्स्ट लेट साइड थी गड़िये तो 2 meter plus 4 is equal to 6 राइट साइड थी हैं आपने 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 2 meter तो लेट साइड ना support थी आपने काउन्ट करिये तो 2 meter plus 4 meter plus 2 meter तो टोटल थसे 8 meter इलेके 4 kN ना force ने support एशुदी पहुचवा माटे 8 meter नू डिस्टन्स ट्रावेल करू पड़ से चलो यह जोई आपने Rb into 10 is equal to 8 into 4 plus 4 into 8 Rb into 10 is equal to 32 plus 32 Rb into 10 is equal to 64 So Rb is equal to 6.4 kN अहीं आपने support B उपर नू reaction एटले के Rb आपने फाइंड करियो आपने value मड़ी छे 6.4 kN चलो हवे support A उपर नू reaction फाइंड करिये एनी condition लहीं आपने right side आपे ली छे Sigma V is equal to 0 थसे upward forces is equal to downward forces तो figure मां जो ही आपड़े कितले upward forces छे औने कितला downward forces छे upward forces बे छे A support उपर और B support उपर एटले के reaction force A और reaction force B ये बनने थसे upward आपने downward काई हूँ आउसे तो क्या पड़े जे एक UDL ने point load मां convert करियो RA plus 6.4 6.4 आपड़े जे left side RB ने value जे find करी छे ये आपड़े put up करिये है So RA plus 6.4 is equal to 12 8 plus 4 is equal to 12 So RA is equal to 12 minus 6.4 So RA is equal to 5.6 kilo newton तो यह RB ने value मढ़े आपने 6.4 kilo newton आने RA ने value यह आपने मढ़े छे 5.6 kilo newton तो आजे आपड़े गणा बता example जोया First आपड़े point load ना example जोया के simply supported beam उपर point load लागे छे अने ए point load मा moment ने लईने reaction force के विरिते find करवा ए जोयू पच्छी आपड़े unknown force आपे लोचे आपने unknown distance आपे लोचे ए पड़े आपड़े सोधिता सिखी गया अने third आपड़े जे last method जोयी के UDL method UDL method ने point load मा convert करता आपड़े जोयू के के विरिते convert करवानी छे तो के जितलू UDL आपे लूचे ए यूडियल सपोस के 2 kilo newton into meter नो UDL आपे लूचे अने 2 meter ना distance मा आपे लूचे तो आपड़े इने point load मा convert करूँ असे तो के विरिते करशू तो first आपड़े शू ले वानूचे जे UDL आपे लूचे ए यूडियल अने जितला distance मा लागे चे ए डिस्टन्स ये बन्ने नोशू करवानूचे multiply करवानूचे एटले के 2 into 2 is equal to के लूचे 4 kilo newton अने जे 4 kilo newton जे आपने मड़े चे point load एने बतावानूचे क्या तो के जितला distance मा यूडियल लागे चे ए डिस्टन्स ना center मा तो में तामने वाद करी के 2 meter नो distance तो 2 meter नो distance center मा बताविये तो पाट के विरिते पड़ से तो के 1 meter अने 1 meter नो पाट पड़ से हवे ना lecture मा आपड़े force beam उपर incline आपे लो असे अहीं आपड़े बदा force जोई आई कि वा आता vertical force आता UDL जो यूँ पन हवे आपने incline force एले के beam उपर particular कोई degree है एले के incline force आपे लो चे तो इंक्लाइन फोर्स ने लईने beam ना reaction के विरिते find करवा एले के support A और support B एले के R A और R B ने के विरिते find करवा और next पचे आपड़े जोशू के graphical method मा reaction force A और reaction force B ने के विरिते find करवा तो आज ना lecture मा आपड़े अटलू जरा किया थैंक्यू